Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में पढ़ेंगे natural numbers, whole numbers, integers, fractions and more importantly the concept of rational numbers. सबसे पहले हम समझेंगे Natural Numbers के बारे में, उसके बाद Whole Numbers, Integers और Fractions. इन चारों कॉन्सेप्ट को समझने के बाद Rational Number का कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा बड़ी आसानी से। तो let us start. सबसे पहले पढ़ते हैं Natural Numbers के बारे में। देखिए, Natural Numbers वो नंबर्स होते हैं जिनका यूज़ किया जाता है काउंट करने के लिए। अब बस ये वर्ड याद रखिए, काउंटिंग। काउंटिंग करने के लिए हम यूज करते हैं Natural Numbers का। इसका मतलब कि किसी फील्ड में आप गए और वहाँ देखे कि बहुत सारे पेड़ हैं, बहुत सारे पेड़ हैं, और आपको कहा गया कि बताइए कितने पेड़ हैं। आपने काउंट करना स्टार्ट कर दिया वन टू थ्री, तो आप बोलोगे कि थ्री पेड़ हैं। तो आप एक्चुअली इसको क्या कर रहे हो, आप काउंट कर रहे हो। और काउंट करने के लिए जो नंबर्स का यूज़ कर रहे हो उनको ही बोलते हैं Natural Numbers. इसीलिए कहा जाता है कि counting numbers are natural numbers. तो कौन-कौन से नंबर्स है वो? तो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, कहाँ तक करेंगे काउंट? अनंत तक, इन्फानाइट तक। तो इन्फानाइट का क्या नोटेशन है, तो हम दे देते हैं ऐसे। तो इन्फानाइट तक हम वन से स्टार्ट करके जो नंबर्स को काउंट करते हैं उन्हीं को बोलते हैं Natural Numbers. ये आप समझ गए होंगे बिल्कुल, क्योंकि पढ़ते आ रहे हैं बचपन से। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब पढ़ेंगे Whole Numbers. Whole Numbers और Natural Numbers में थोड़ा सा डिफरेंस है बस। जो हम पढ़ते हैं Natural Numbers के बारे में तो वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे करके जो नंबर्स होते हैं उनको बोलते हैं Natural Numbers. और इसी में एक और नंबर ऐड हो जाता है जीरो। इन सबको मिलाकर बोला जाता है कि ये Whole Numbers है। तो होल नंबर में बस जीरो ऐड हुआ है, याद रखिएगा। ओके, now integers. Integers जो होते हैं वो होल नंबर को ही एक्सटेंड करके बना हुआ है। तो पहले हम लिख लेते हैं होल नंबर सारे के सारे। तो zero one two three four five dot dot dot. देखिए ये सारे जो नंबर्स हैं, और यहाँ पे इन्फिनाइट कर लेते हैं, इन्हीं को एक्सटेंड करेंगे लेफ्ट साइड में। तो ध्यान दीजिएगा, जीरो के लेफ्ट में क्या होगा, वो कौन सा नंबर होगा? तो वन का जो अपोजिट होगा, वन का अपोजिट हम मानते हैं माइनस वन, निगेटिव नंबर्स हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं मतलब, तो माइनस टू, वैसे ही माइनस थ्री। ये सारे के सारे जो हैं यहाँ से लिखे हुए जितने भी नंबर्स हैं इन सभी के निगेटिव नंबर्स यहाँ पे लिखा, लिखा जा रहा है।
फिर माइनस फाइव, फिर यहाँ पे डॉट डॉट डॉट, कहाँ तक, कहाँ तक, माइनस इन्फाइनाइट तक। ओके, इन सारे नंबर्स को बोलते हैं Integers. ओके, यहाँ पर कुछ और भी नाम है जो हम जानेंगे यहाँ पर। देखिए, वन के आगे जितने भी नंबर्स होते हैं उनको बोलते हैं positive integers. These are positive integers. ठीक है, माइनस वन से लेफ्ट में जितने भी माइनस इन्फिनाइट तक नंबर्स होते हैं इनको बोलते हैं negative integers. Negative integers. Clear? लेकिन एक और दो और नाम है जिसको आपको जानना जरूरी है। देखिए ध्यान दीजिएगा, जीरो को लेकर और Natural Numbers को लेकर, माने जीरो और इन सभी नंबर्स को लेकर जो ग्रुप बनता है इसका नाम कुछ और है। इसका नाम है non negative, non negative integers. ठीक है, अब यहां पर जीरो को लेकर जो निगेटिव नंबर्स हैं उन सबको लेकर जो ग्रुप बनता है उसका नाम होता है नॉन पॉजिटिव। ये नॉन लगाने का मतलब क्या है? नॉन लगाने का मतलब है कि पॉजिटिव नहीं है, मतलब ये सारे पॉजिटिव नहीं है। और यहाँ पे नॉन नेगेटिव मतलब कहने का मतलब ये है कि ये सारे नेगेटिव नहीं है। तो जीरो क्या है फिर? जीरो तो दोनों में आ रहा है। सो जीरो जो है, देखिए जीरो का आप देखेंगे ये दोनों में आ रहा है, नॉन नेगेटिव Integers में भी आ रहा है ग्रुप में, और जीरो Non-positive integers वाले ग्रुप में भी आ रहा है। तो जीरो को क्या बोलेंगे? What is zero then? इसके करेक्टर पे सबको शक होने लगेगा, इसका करेक्टर क्या है, ये पॉजिटिव है या निगेटिव है? तो zero actually it is neither negative nor positive. तो zero is neither negative nor positive. Clear? तो हम यहां पर समझ गए Integers. अब आगे बढ़ते हैं, Fractions. What are fractions? देखिए Fractions में क्या होता है कि कोई भी ऐसा नंबर जो ए बाई बी के फॉर्म का हो और ए और बी क्या होने चाहिए, Natural Numbers. जहां ए और बी क्या है, these are Natural Numbers. तो जितने भी ऐसे नंबर्स बनेंगे उन नंबर्स को हम बोलेंगे कि ये सारे Fractions हैं। जैसे कि मैं एग्जांपल में देता हूँ, one by two, two by three, four upon five या सेवन अपान थ्री या फिर एट अपान फाइव, ये सारे नंबर्स क्या हैं, Fractions हैं। इसमें देखिए वन क्या है, Natural Number है, टू क्या है, Natural Number है। सारे के सारे जो ए और बी, ए और बी जो दिया हुआ है, ये सारे के सारे Natural Numbers हैं। यही Fractions में होता है। इसमें कोई भी ऐसा नंबर नहीं होगा जो निगेटिव हो, जैसे कि माइनस थ्री नहीं लिखा गया यहाँ पर, क्योंकि ए और बी ऐसे लेना है जो Natural Numbers हो, तब वो फ्रैक्शन कहा जाएगा। जैसे कोई कह दे कि सर ये minus two upon three fraction है कि नहीं, तो सीधे बोलोगे आप नहीं है, क्योंकि इसमें माइनस टू है। निगेटिव नहीं होना चाहिए, क्योंकि निगेटिव ये minus two is not a natural number. Okay, अब तक हम समझ रहे थे सारे कॉन्सेप्ट जो बेस बनाएंगे Rational Number समझने के लिए। तो अब समझते हैं कि Rational Numbers होते क्या हैं। तो वो सारे नंबर्स, ऑल those numbers जो p बाई क्यू के फॉर्म के होते हैं, जहां पर p और q आर ऑल, ये सारे के सारे, ये p और q दोनों क्या होने चाहिए, और integers, but there is one exception, q must not be equal to zero. यानी जो q है, डिनोमिनेटर जो है, वो जीरो नहीं लेना, क्योंकि जीरो लेने पर वो डिफाइंड ही नहीं है अभी तक। मतलब हमने जितना भी अभी मैथमेटिक्स में रिसर्च किए हैं, जितने भी साइंटिस्ट, उन्होंने अभी ये पता नहीं लगा पाया कि टू अपान जीरो बराबर क्या होता है, we don't know. इसलिए लिखते हैं कि नॉट डिफाइंड। डिफाइंड करने का मतलब, नॉट डिफाइंड करने का मतलब कि हमें पता ही नहीं, हम उसको परिभाषित कर ही नहीं सकते, हम उसको, उसके बारे में कुछ जानते ही नहीं कि जीरो से डिवाइड करने पर क्या आएगा, अभी तक किसी को नहीं पता, इसीलिए हम ऐसा लिखते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे लिखा हुआ है डेफिनेशन में कि Rational Numbers वो सारे कहे जाएंगे जो p बाई क्यू के फॉर्म में होंगे, लेकिन q जीरो नहीं होना चाहिए बस, और कोई भी नंबर ले लीजिए। मतलब कौन से नंबर्स होंगे जो Rational Number कहे जाएंगे, let us see the examples. जैसे कि हम वन अपान टू ले लें, two upon three, four upon five, six upon seven, ये सारे के सारे क्या हैं, Rational Numbers हैं। ये सारे Fractions भी हैं क्योंकि सारे पॉजिटिव हैं, लेकिन ये फ्रैक्शन नहीं है। माइनस वन अपान टू या फिर माइनस थ्री अपान फोर या फोर अपान माइनस सेवन या फिर एट अपान सेवन हंड्रेड, ये सारे के सारे Rational Numbers हैं। ओके, कौन से नंबर्स हैं जो, मतलब मैं कुछ यहाँ पे लिखता हूँ जिनके बारे में आप सोचिएगा कि वो सारे Rational Number है कि नहीं है। जैसे कि सारे Natural Numbers, all natural numbers, natural numbers सारे Natural Numbers Rational Number होते हैं, मतलब कि इसको हम इंग्लिश में बोलें all Natural Numbers are Rational Numbers. जैसे कि मैं वन लूँ तो क्या मैं वन को पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकते हो। जैसे कि वन बराबर आप लिख सकते हो वन अपान वन, तो पी क्या है? वन है, क्यू क्या है? वन है, तो वन अपान वन तो लिख सकते हो वन को, और वन अपान वन बराबर वन ही होता है क्योंकि वन से वन में डिवाइड करने पर वन ही आएगा। और टू जो है, टू को भी लिख सकते हो पी बाई क्यू के फॉर्म में, टू अपान वन, तो this is also a rational, Rational Number. वैसे ही थ्री जो है, थ्री को भी लिख सकते हो थ्री अपान वन। जितने भी Natural Numbers हैं सबको ऐसा लिख सक-, लिखा जा सकता है। ठीक वैसे ही हो all whole numbers, all whole numbers are also, all whole numbers are also Rational Numbers. जैसे जीरो है, जीरो अपान वन तो लिख ही सकते हो, तो जीरो बराबर जीरो अपान वन, तो पी बाई क्यू के फॉर्म में आ ही गया। बस क्यू जीरो नहीं होना चाहिए ना, तो यहाँ पर तो क्यू वन है, इसीलिए जीरो डिफाइंड है। जीरो क्या है? Rational Number है यदि न्यूमरेटर में है तो, मतलब पी की जगह पे जीरो ले सकते हो बट क्यू की जगह पे नहीं। बस इतना ही डिफरेंस याद रखना। ओके, तो फो-, ये हो गया whole numbers are Rational Numbers. Next integers, all integers are Rational Numbers. सारे के सारे इंटीजर्स जो है Rational Number होते हैं। जैसे कि माइनस टू ले लिया जाए तो माइनस टू को हम पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं, माइनस टू अपन वन। वैसे ही माइनस थ्री को लिख सकते हैं माइनस थ्री अपान वन। जितने भी इंटीजर्स हैं सबको हम पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं, निगेटिव हो या पॉजिटिव हो। जो इंटीजर जीरो होता है वो भी जीरो अपान वन बताई दी है यहाँ पर। ओके, अब हम पढ़ेंगे कि पॉजिटिव रेशनल्स क्या होते हैं। Positive रेशनल्स, पॉजिटिव रेशनल्स वो नंबर्स होते हैं जिन्हें हम बोल सकते हैं कि ये सारे Fractions हैं। ठीक है, पॉजिटिव रेशनल्स को हम फ्रैक्शन बोलते हैं। These are Fractions. ठीक है, जैसे कि हम लिखे यहाँ पर थ्री अपन फोर, ये क्या है? पॉजिटिव रेशनल है, क्योंकि इसके जो ये इंटीजर्स हैं वो सारे के सारे पॉजिटिव इंटीजर्स लिए गए हैं। तो इसका मतलब कि पॉजिटिव रेशनल्स को डिफाइन ऐसे कर सकते हैं कि ऐसा नंबर जो पी बाई क्यू के फॉर्म का हो, ऐसा Rational Number जो पी बाई क्यू के फॉर्म का हो और पी और क्यू दोनों पॉजिटिव इंटीजर्स हों, ये दोनों क्या हों? पॉजिटिव इंटीजर्स हों, तब हम बोलेंगे कि ये क्या है? पॉजिटिव रेशनल्स, मतलब पॉजिटिव Rational Number है। सो थ्री बाई फोर क्या है? पॉजिटिव Rational Number है, क्योंकि थ्री क्या है? पॉजिटिव इंटीजर है, फोर क्या है? पॉजिटिव इंटीजर है। Because of this three by four is a positive rational. ठीक है, मतलब कहने का बस यही है सिंपल कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर केवल पॉजिटिव ले लो, उसको हम बोलेंगे Positive Rational Number. यदि दोनों को निगेटिव ले लोगे, यदि दोनों को निगेटिव लोगे तो ये तो फिर फाइनली पॉजिटिव हो जाएगा, क्योंकि ये कैंसिल हो जाता है और थ्री बाई फोर ही होगा, तो ये भी Positive Rational Number ही है। ओके, दोनों निगेटिव हो या दोनों पॉजिटिव हो उस केस में, ठीक है, ये ध्यान रखना, यदि दोनों निगेटिव हो या दोनों पॉजिटिव हो उस केस में वो पॉजिटिव रेशनल कहा जाएगा। लेकिन Negative Rational कब कहेंगे? Negative Rational जब केवल एक ही, या तो P या Q, कोई एक, या आइदर P और Q, कोई एक जो है निगेटिव हो। यदि हम माइनस थ्री कर दें P को और Q को कोई और नंबर ले लें जैसे कि 111, तो ये क्या है, एक Negative Rational है। यदि हम कोई और एग्जांपल लें जैसे कि फोर अपान, यदि हम यहाँ ले लें minus seven, this is a negative rational. मतलब कि P और Q में से किसी एक को निगेटिव कर दीजिए, वो हो जाएगा Negative Rational Number. तो ये दो भागों में हम बांट सकते हैं Rational Numbers को, ठीक है। Rational Numbers को हम दो भागों में बांट सकते हैं, positive rationals, negative rationals. Positive rationals में P और Q दोनों पॉजिटिव होना चाहिए या तो, या फिर दोनों निगेटिव भी होना चाहिए। मतलब कि बोथ P और Q यदि दोनों यदि पॉजिटिव हैं या फिर निगेटिव हैं, बोथ है ना, बोथ पॉजिटिव होना चाहिए निगेटिव होना चाहिए, तब उसको बोलेंगे Positive Rationals, क्योंकि जो दोनों निगेटिव हो गए तब भी कट करके वो पॉजिटिव हो ही जाएगा। Negative Rationals में कोई एक P और Q में से कोई एक निगेटिव होना चाहिए, that's it, this is all. तो Rational Numbers के ये दो कैटेगराइजेशन समझ गए आप। अब इसके जो और भी कॉन्सेप्ट होंगे वो समझेंगे अगले वीडियो में, तो आप बिल्कुल लगे रहिए, मैं आपको सारे कॉन्सेप्ट अच्छे से बताऊंगा ताकि आपको कोई भी डाउट ना रहे। यदि कोई डाउट है भी तो आप बिल्कुल कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, और मैं सिंसियरली बता रहा हूँ कि अब मैं बिल्कुल ध्यान दूंगा कि आप लोग क्या मतलब पूछ रहे हो। मैं नहीं था बहुत दिन से, लगभग 2 years I left, I was just doing yoga and all, I was, uh, I was understanding about this life and everything. खैर ये सब बातें अलग हैं, उसके लिए एक दूसरा मैं चैनल बना रहा हूँ, उसके बारे में बात करूँगा मैं बाद में। Okay, thank you so much, till now, bye.